जय माता दी दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि इस नवरात्रि में आपको राशि अनुसार किस देवी माँ की पूजा करनी चाहिए, क्या उपाय करना चाहिए और कौन से मंत्र पढ़ने चाहिए। नवरात्रि में राशि अनुसार देवी का चयन कर साधना विधान पूर्वक की जाए तो अवश्य ही सफलता प्राप्त होती है। आपको कौन से रंग के कपड़े पहनने चाहिए, तो चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं मेष राशि की। मेष राशि के जातक भगवती तारा, नील सरस्वती, माता शैलपुत्री या फिर स्कंद माता की उपासना करनी चाहिए और नवरात्रि के दिनों में दुर्गा सप्तशती या फिर दुर्गा चालीसा का पाठ करना चाहिए। आप अपनी राशि ग्रह के अनुकूल लाल या पीले रंग के कपड़े पहने। यदि आप डांडिया वगैरह खेलते हैं तो डांडिया आपको लाल चंदन की लकड़ी की होनी चाहिए, जो आपके लिए अति उत्तम होगा। और यदि आप साधना करना चाहते हैं तो आप महाविद्या तारा देवी की साधना करें और मेष राशि वालों के लिए मंत्र होगा रिम स्त्रीम हुम फट। मेष राशि के जातक चंदन का तिलक लगाएं और तरक्की के लिए माँ को रसमलाई चढ़ाएं। इसके बाद है वृषभ राशि। वृषभ राशि के जातक भगवती षोडशी देवी विद्या की साधना या फिर माता ब्रह्मचारिणी की और आप महागौरी माता का भी उपासना कर सकते हैं। वृषभ राशि के जातक नवरात्रि के दिनों में ललिता सहस्त्र का पाठ करें और अपने राशि ग्रह के अनुकूल गुलाबी या फिर सफेद रंग के कपड़े पहनें। और यदि आप डांडिया वगैरह खेलते हैं तो आपका डांडिया गुल्लर की पेड़ की लकड़ी का होना चाहिए। आप उसमें सफेद कपड़ा बांध सकते हैं, ये आपके लिए ज्यादा अच्छा रहेगा। वृषभ राशि के जातक यदि साधना करना चाहते हैं तो षोडशी देवी की आप साधना करें और आपके लिए मंत्र होगा एम क्लीम सोम। और वृषभ राशि के जातकों को नारंगी सिंदूर का तिलक लगाना चाहिए और तरक्की के लिए माँ को गुड़ चढ़ाना चाहिए। इसके बाद है मिथुन राशि। मिथुन राशि के जातकों को माता भुवनेश्वरी, माता चंद्रघंटा या फिर माता ब्रह्मचारिणी की विशेष उपासना करनी चाहिए। यदि आप ब्रह्मचारिणी की उपासना कर रहे हैं तो आप देवी यंत्र की स्थापना करना है। नवरात्रि के दिनों में आप तारा कवच का पाठ करें और अपनी राशि ग्रह के अनुकूल हरे रंग के कपड़े पहने। और यदि आप डांडिया खेलते हैं तो आपका डांडिया अपामार्ग की लकड़ी का होना चाहिए और उसमें आप हरा कपड़ा बांध दें, ये आपके लिए अति उत्तम होगा। माँ ब्रह्मचारिणी की उपासना करने से ज्ञान और विद्या के अवरोध दूर हो जाते हैं। आप भुवनेश्वरी देवी की साधना करें और आपके लिए मंत्र होगा एम रिम। मिथुन राशि के जातक हल्दी और दही का तिलक लगाएं और तरक्की के लिए माँ को लड्डू चढ़ाएं। आप बूंदी के लड्डू चढ़ा सकते हैं। इसके बाद है कर्क राशि। कर्क राशि के जातक माता कमला अथवा माता सिद्धिदात्री की उपासना करें। आप माता शैलपुत्री की भी विशेष उपासना कर सकते हैं। नवरात्रि के दिनों में आप लक्ष्मी सहस्त्र नाम का पाठ करें। आप अपनी राशि के अनुकूल सफेद या हल्के रंग का कपड़ा पहनें और यदि आप डांडिया खेलते हैं तो पलाश या सफेद चंदन की लकड़ी का बना हो। अगर संभव ना हो तो कम से कम अपनी डांडिया पर सफेद कपड़ा अवश्य बांध लें। कर्क राशि के जातक यदि साधना करना चाहते हैं आप कमला देवी की साधना कीजिए और आपके लिए जो मंत्र होगा वो होगा ओम श्रीम। कर्क राशि के जातक सफेद चंदन का तिलक लगाएं और तरक्की के लिए माँ को तिल के लड्डू चढ़ाएं। इसके बाद है सिंह राशि। सिंह राशि के जातक माता पीताम्बर माता कालरात्रि, इनकी आप उपासना कर सकते हैं। आप माता कुष्मांडा की भी उपासना कर सकते हैं। नवरात्रि के दिनों में दुर्गा मंत्रों का आप जाप करें और अपनी राशि ग्रह के अनुकूल पीले रंग के वस्त्र पहने। अगर आप डांडिया खेलें तो पीले रंग का कपड़ा आप डांडिया पर बांध लें और यदि आप साधना करना चाहते हैं तो माँ बगलामुखी की साधना करें और आपके लिए मंत्र रहेगा ओम ह्रीं बगलामुखी स्वाहा। सिंह राशि के जातक काजल का तिलक लगाएं, तरक्की के लिए माँ को पंचमेवा चढ़ाएं। अब बात करते हैं कन्या राशि की। कन्या राशि के जातक माता भुवनेश्वरी, माता चंद्रघंटा या फिर माता ब्रह्मचारिणी की विशेष उपासना कर सकते हैं। नवरात्र के दिनों में लक्ष्मी मंत्र का जाप करना चाहिए और आप अपनी ग्रह राशि के अनुसार हल्के सफेद या हल्के हरे रंग के कपड़े पहने। अगर आप डांडिया खेलते हैं तो हरे रंग का कपड़ा आप डांडिया पर बांध लें, ये आपके लिए बहुत ही अच्छा रहेगा। और यदि आप साधना करना चाहते हैं तो माँ भुवनेश्वरी देवी की आप साधना कीजिए और आपके लिए मंत्र होगा एम रिम एम। कन्या राशि के जातक हल्दी का तिलक लगाइए और तरक्की के लिए माँ को दूध और केला चढ़ाइए। इसके बाद है तुला राशि। तुला राशि के जातक माता षोडशी, माता ब्रह्मचारिणी या फिर माँ गौरी की आप विशेष उपासना कीजिए और नवरात्रि के दिनों में काली चालीसा या सप्तशती के प्रथम चरित्र का पाठ करें और आप अपनी राशि ग्रह के अनुसार सफेद या हल्के रंग के कपड़े पहने। और अगर आप डांडिया खेलते हैं तो आप सफेद या हल्के रंग के कपड़े आप डांडिया पर बांध लीजिए। और यदि आप साधना करना चाहते हैं और आपके लिए मंत्र होगा एम क्लिम सौम। तुला राशि के जातक आप दही का तिलक लगाकर माँ को गुड़ का खीर चढ़ाइए, इससे आपकी तरक्की होगी। इसके बाद है वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि के जातक भगवती तारा, माता शैलपुत्री या फिर स्कंद माता की विशेष उपासना करनी चाहिए और नवरात्रि के दिनों में दुर्गा सप्तशती का पाठ करें। आप राशि अनुसार लाल या केसरिया रंग के कपड़े पहने और जब आप डांडिया खेलते हैं तो आप उसमें लाल या केसरिया रंग का कपड़ा बांध सकते हैं। और यदि वृश्चिक राशि के जातक साधना करना चाहते हैं तारा देवी की साधना करें और आपके लिए मंत्र होगा ट्रिम रिम त्रिम हुम फट। वृश्चिक राशि के जातक लाल सिंदूर का तिलक लगाएं और तरक्की के लिए मां को मखाने चढ़ाएं। इसके बाद है धनु राशि। धनु राशि के जातक माता कमला, माता सिद्धिदात्री या फिर माता चंद्रघंटा की उपासना करें और राशि अनुसार आप पीले रंग के कपड़े पहनें। जो आप डांडिया खेलते हैं उसमें आप पीले रंग का कपड़ा बांध दें, आपके लिए अति उत्तम रहेगा। और यदि धनु राशि के जातक साधना करना चाहते हैं तो आप कमला देवी की साधना करें और आपके लिए मंत्र होगा श्रीम। और धनु राशि के जातक दही दुर्वा घास का तिलक लगाएं और तरक्की के लिए माँ को काजू बर्फी चढ़ाएं। अब है मकर राशि। मकर राशि और कुंभ राशि, ये दोनों ही राशि माता काली, माता सिद्धिदात्री, आपको इनकी पूजा करनी है। आप माता कालरात्रि की भी पूजा कर सकते हैं, इनकी आप विशेष उपासना कीजिए। नवरात्र के दिनों में देवी कवच का पाठ करना आपके लिए अति उत्तम रहेगा। और राशि अनुसार आप काले या गहरे नीले रंग के कपड़े पहने और डांडिया में भी आप उसी कलर के कपड़े बांधिए। और यदि आप साधना करना चाहते हैं तो माँ काली देवी की आप साधना कीजिए और आपके लिए मंत्र होगा क्रीम कालिकाय नमः। मकर और कुंभ राशि, आपको माता काली और माता सिद्धिदात्री की पूजा करनी है। मकर राशि के जातक चावल पीस कर तिलक लगाएं और तरक्की के लिए माँ को माखन मिश्री चढ़ाएं। और कुंभ राशि के जातक नारंगी सिंदूर का तिलक लगाएं और तरक्की के लिए माँ को शहद चढ़ाएं। इसके बाद है मीन राशि। मीन राशि के जातक माता कमला, माता सिद्धिदात्री या फिर माता चंद्रघंटा की उपासना करें और नवरात्रि के दिनों में हल्दी की माला से यथासंभव बंगलामुखी मंत्र का जाप करें और राशि अनुसार आप केसरिया पीले या फिर हल्के रंग के कपड़े पहने और सेम कलर का कपड़ा आप अपने डांडिया में बांधें। और यदि मीन राशि के जातक साधना करना चाहते हैं और आपके लिए मंत्र होगा श्री कमलाय नमः। मीन राशि के जातक दही हल्दी का मीन राशि के जातक दही हल्दी का तिलक लगाएं और तरक्की के लिए मां को बताशे चढ़ाएं। इसी के साथ ही दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे आप लाइक कीजिए, अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नया नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। धन्यवाद दोस्तों।